Hello everyone welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो चल रही है क्लासेस गति विज्ञान की, इसे इंग्लिश में कीनेमेटिक्स भी बोलते हैं। तो पिछले कुछ लेक्चर्स में हमने बढ़िया बढ़िया न्यूमेरिकल कंप्लीट किए थे। आज जो टॉपिक हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे बच्चों आपके सामने, उसका नाम है fourth equation of motion. Okay, बहुत सारे बच्चों को सुन करके लग रहा होगा यार ये फोर्थ इक्वेशन ऑफ मोशन होता क्या है। हमने तो इक्वेशन का पहला इक्वेशन ऑफ मोशन पढ़ा है v equal to U plus A T, दूसरा पढ़ा है S equal to U T plus half A T square, और तीसरा पढ़ा है हमने v square equal to U square plus two S. यहाँ मैं लिख देता हूँ, वैसे आप जानते हैं सभी लोग कि जो इक्वेशन ऑफ मोशन आपने पढ़े हैं वो कौन कौन से हैं। V equal to U plus A T आपने पढ़ रखा है, S equal to U T plus half A T square भी आप लोगों ने पढ़ा है, और तीसरा आपने क्या पढ़ा है v square equal to U square plus two A S, ये भी आपने पढ़ा है। अब आपका सवाल है ये कहाँ से आ गया, ये कौन सा इक्वेशन ऑफ मोशन है, है ना। ये आपने फोर्थ वाला नहीं सुना है, ये पहला होता है, ये दूसरा होता है, ये तीसरा होता है। तो अब मैं आपके सामने फोर्थ इक्वेशन ऑफ मोशन लेके आ रहा हूँ, और फोर्थ इक्वेशन ऑफ मोशन होता है S equal to U plus V upon two into T, U plus V upon two into T, ठीक है ना। तो और ये सबके सब कब लगते हैं आपको पता है, ये सबके सब तब लगते हैं जब <clears throat> आपका जो मोशन होता है कॉन्स्टेंटली एक्सेलरेटेड हुआ करता है, ठीक है ना। जब आपका जो मोशन हुआ करता है वो क्या होता है, कॉन्स्टेंटली एक्सेलरेटेड हुआ करता है। चलो आइए तो इसको हम प्रूफ करते हैं। तो हमको फोर्थ इक्वेशन ऑफ मोशन को प्रूफ करना है, तो हम कहाँ से उठाएंगे, देखिए हम जानते हैं कि S equal to U T plus half A T square होता है। ओके, ये सिचुएशन दी गई है। अब आपको इसके आगे ज़रूरत पड़ेगी एक डायग्राम की, आप इस डायग्राम को समझिए। ये आपके पास कोई पाथ है, यहाँ पर स्टार्टिंग करते समय बॉडी की वेलोसिटी थी कितनी, यू, और एंड वेलोसिटी कितनी हो गई है, वी, ठीक है। यहाँ पर आपने यू ले लिया है और वी ले लिया है, एक सेकेंड, <clears throat> यस, तो इनिशियल वेलोसिटी आपकी बॉडी की यहाँ पे यू है एंड देन इसको हमने फिर वी ले लिया है, एक सेकेंड भाई, यस। तो देखिए वेलोसिटी इनिशियल में फिर से बोलूँगा क्या है, यू थी, और फाइनल वेलोसिटी कितनी है, वी हो गई है। और यहाँ से यहाँ तक जर्नी में जो टाइम लगा है वो कितना लगा है, टी लगा है। ओके, तो what we can say about the acceleration, acceleration यहाँ पे क्या बनेगा हमारे पास, तो यहाँ पर हमारे पास जो एक्सेलरेशन बनेगा a is equal to v minus U upon कितना बन जाएगा, टी बन जाएगा, ठीक है ना, v minus U upon T. अब यहाँ पर हम <clears throat> सॉल्व करते हैं इसको, फॉर्मूले में पुट कर देते हैं, तो s equal to U T तो ठीक है, plus one upon two, A की जगह v minus U upon T into T का स्क्वायर, ये हो गया। अब देखिए एक टी से एक टी कैंसिल कर दीजिए, तो यहाँ पर कितना बच गया, s इक्वल टू हो गया U T plus one upon two V T, और माइनस का कितना हो गया यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा यू टी।
ओके, क्योंकि एक टी कैंसिल हो चुका है, V T minus U T. अब आप देखिए इसको क्या कर सकता है, इसको मैं लिख सकता हूँ एस इक्वल टू, ये हमारे पास में यू टी है, so I can write it U T as it is. ये कितना है, one upon two V T है, माइनस हाफ ऑफ कितना हो गया, यू टी हो गया। तो S equal to U T में से half of U T minus हो गया तो कितना बच गया, half of U T plus half of V T. Okay, so यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, यदि हम हाफ कॉमन ले लें या हम टी कॉमन ले लें तो कितना बन जाएगा, यू प्लस वी अपॉन कितना, टू। ओके, टी कॉमन आ चुका है, U plus V by two. यही हमको प्रूफ करना था कि एस इक्वल टू होता है U plus V by two multiply by T. तो ये भी एक बहुत ही काम का इक्वेशन है, इसको नोट करिए, S equal to U plus V by two into T. Done. So फिर से मैं बताऊंगा क्या होता है, S equal to U plus V by two multiplied by T. ये हमारे पास बन चुका है fourth equation of motion, fourth equation of motion. Done. चलिए एक इस पर सिंपल न्यूमेरिकल कर लेते हैं। देखिए क्या होता है, मैं न्यूमेरिकल आपके सामने डिक्टेट कर रहा हूँ। एक पार्टिकल जो है, कोई कण है, स्थिर अवस्था से चल करके, इतना you equal to zero से चल करके है, दस सेकंड में, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो समय लगा है वो कितना लगा है, दस सेकंड। और दस सेकंड में चल करके कितना यहाँ पे वेग प्राप्त कर लेता है, दस सेकंड में ट्वेंटी मीटर पर सेकंड का वेग प्राप्त कर लेता है। ओके, टेन सेकंड के बाद इसकी जो वेलोसिटी है दैट इज इक्वल्स टू कितनी है, ट्वेंटी मीटर पर सेकंड। ओके, आपको निकालना है कि इसके कण के द्वारा कितना विस्थापन ट्रेवल हुआ है, मतलब आपको टोटल विस्थापन यहाँ पर ट्रेवल करना है। ओके, तो देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से आप इसको कर सकते हैं। यहाँ पर आपके सामने टाइम दिया गया है, इनिशियल वेलोसिटी इन्वॉल्व है और फाइनल वेलोसिटी इन्वॉल्व है और आपको डिस्प्लेसमेंट निकालना है। अब देखिए अगर आप आपके दो इक्वेशन से जाते हैं तो S equal to U T plus half A T square, यहाँ पर आपको एक्सेलेरेशन पता नहीं है, और अगर देखेंगे V square equal to U square plus two A S, यहाँ भी आपको एक्सेलेरेशन पता नहीं है, ठीक है ना। तो हालांकि निकाल सकते हैं आप v equal to U T का इस्तेमाल करके, v equal to U plus A T का इस्तेमाल करके आप त्वरण निकाल सकते हैं और पुट कर देंगे, बात वही है। बट यदि आपको और भी जल्दी करना है तो डायरेक्टली फॉर्मूला मैंने आपको फोर्थ इक्वेशन पढ़ा रखा है। Okay, fourth equation of motion जो होता है एस इक्वल टू कितना होता है, U plus V upon two, okay, multiply by कितना टी, बस ये लगा दीजिए। तो यू कितना है, ज़ीरो है, वी कितना है, ट्वेंटी है, अपॉन में टू है, और समय कितना दिया है, दस है, तो दो से ये कितना कितना कट जाएगा, पाँच। आंसर कितना आ गया, हंड्रेड मीटर। तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, हंड्रेड मीटर। डन। चलिए अगले कंसेप्ट पर चर्चा करते हैं। अगला कंसेप्ट है एनवे सेकंड में तय की गई दूरी, एनवे सेकंड में तय की गई दूरी। अब आप इसको ऐसे समझिए, ये मान लीजिए आपके पास कोई गति हो रही है t इक्वल टू ज़ीरो से लेकर के T equal to N second आपके पास में कोई गति हो रही है। मैं कहूँगा आप पहले सेकंड में कितना चलते हैं तो टी इक्वल टू वन मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो एस वन है। ओके, मैं कहूँगा आप दूसरे सेकंड में कितना चलते हैं तो दूसरा सेकंड कहाँ से शुरू हो जाएगा, पहले सेकंड के ख़त्म होने से। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो दूरी है वो क्या है, एस सेकेंड है ये। ओके, और मैं कहूँगा आप एनवे सेकंड में कितना चलते हैं, तो देखिए एनवा सेकंड कहाँ से शुरू होगा, जहाँ से एन माइनस वनवा सेकंड ख़त्म होगा, और यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो कितनी है, एस एनथ है। ओके, एनवे सेकंड में चली गई दूरी। तो आप कैसे निकाल सकते हैं, यदि मैं आपसे पूछूं कि इसको डिराइव करने को कि आप कैसे निकाल सकते हो एस एनथ, तो एस एनथ यानी कि एनवे सेकंड में चली गई दूरी कैसे निकालोगे, पहले पूरा आप एन सेकंड तक चली गई दूरी निकाल लो, this is equal to S N minus N minus one second तक चली गई दूरी निकाल लो, यहाँ तक क्या है एस एन माइनस वन, तो S N minus S N minus one ऐसा हो गया। तो लॉजिकली आपसे कोई बोले कि पाँचवें सेकंड में चली गई दूरी बताओ, तो एस फिफ्थ इक्वल टू कितना होगा, S five minus S four. But मेरे पास आपके लिए इसके लिए डायरेक्ट फार्मूला है, मैं आपको बता देता हूँ। एस एनथ का डायरेक्ट फार्मूला इसको डिराइव करके आ जाता है, मैंने अपनी पिछली क्लासेस में करा रखा, आप लोग देख लीजिएगा। एस एनथ इक्वल टू होता है S N minus S N minus one. Formula होता है इसका U plus A by two bracket में two N minus one, U plus A by two bracket में टू एन माइनस वन। ये होता है एनथ सेकेंड में चली गई distance U plus A by two, two N minus one. Done. तो ये आप जो है इस तरीके के फार्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आइए इस पर एक एग्जाम्पल क्वेश्चन ले लेते हैं तो आपको बहुत बढ़िया लगेगा। एक क्वेश्चन मैं इस पर एग्जाम्पल लेता हूँ, देखिए क्या कह रहा है। एक कण दो पाँच मीटर प्रति सेकंड के वेग से गति प्रारंभ करता है भाई साहब। तो मान लीजिए एक कण है, वो कितने स्पीड से u equals to u equals to five metre per second की रफ्तार से गति प्रारंभ करता है। ओके, गति प्रारंभ करता है और इसके बाद दिया है कि कण का मंदन यानी कि रिटार्डेशन जो आपको दिया गया है, ये retardation A is equals to मंदन दिया है दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो आपको एक्चुअली रिटार्डेशन बोल दिया तो आपका कर्तव्य है कि माइनस आप खुद लगाइए। तो ए इक्वल टू कितना है, minus two metre per second square. आपको कह रहा है कि बताइए पाँचवें सेकंड में चली गई दूरी कितनी होगी, फिफ्थ सेकंड में चली गई दूरी कितनी होगी। ओके, तो बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है, अभी मैंने आपको बता दिया है कि एस एनथ इक्वल टू कितना होता है U N U plus U plus A by two bracket में टू एन माइनस वन, ये फॉर्मूला हुआ करता है ना। तो यू की जगह यहाँ पर क्या रख दीजिए, देखिए यू की जगह आप पाँच रख दीजिए, प्लस ए की जगह कितना रख दीजिए, माइनस का टू और होल में डिवाइड बाई टू और ब्रैकेट में टू इंटू फाइव, क्योंकि एन की जगह क्या है, फाइव है, ये जो होता है ये एन बन जाता है, तो एन इक्वल टू फाइव जिस सेकंड की आप बात कर रहे हो। टू से टू कैंसिल हो गया, अपने पास आ गया कितना फाइव, और ये टू फाइव जब टेन माइनस वन और ये हो गया कितना माइनस का नाइन।
ओके, तो <clears throat> two into five minus one U plus A by two two N minus one. यहाँ पर यू आपको, सॉरी हाँ मैंने क्वेश्चन में थोड़ा सा गड़बड़ लिख दी है। यू आपको जो दिया है नाइन मीटर पर सेकेंड है, थोड़ा सा यहाँ पे सही कर लीजिए। यू की जो वैल्यू आपको दी गई है वो कितनी है, उसको नाइन कर लीजिए, नाइन मीटर पर सेकेंड मैंने अभी चेक किया है। तो यू आपके पास में नाइन है तो इसको नाइन कर लीजिए, ठीक है ना, यस, तो नाइन कर लीजिए। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, देखिए nine plus two into five minus one, तो ये है यू, और ये आपके पास में प्लस लगा हुआ था और ये माइनस लगा हुआ था, मतलब माइनस वन, और यहाँ पर नाइन आएगा। So nine minus nine equals to कितना हो गया, ज़ीरो। मतलब कि आपसे पूछा जाए कि nth second में यानी पाँचवें सेकंड में कितना विस्थापन ट्रेवल किया है, तो पाँचवें सेकंड में जो विस्थापन हुआ है जीरो हुआ है। मतलब पाँचवें सेकंड में देखिए, अब यहाँ पर एक्चुअली ये विस्थापन ही देता है, हम लोग बोल देते हैं इसको दूरी बोलचाल की भाषा में, बट ये विस्थापन होता है। तो आपसे पूछा जाए कि पाँचवें सेकंड का विस्थापन कितना होगा, सेकंड का विस्थापन, तो पाँचवें सेकंड में जो होगा वो जीरो विस्थापन होगा। पाँचवें सेकंड में कितना होगा, जीरो विस्थापन। तो ऐसा कैसे हो रहा होगा कि पाँचवें सेकंड में जीरो विस्थापन होगा? ऐसा इसलिए हो रहा है कि जैसे देखिए पाँचवा सेकंड कहाँ से कहाँ शुरू होगा, ये चौथा सेकंड यहाँ पे ख़त्म हुआ होगा और यहाँ पे पाँचवा सेकंड शुरू हुआ होगा, है ना। चौथा सेकंड यहाँ पे ख़त्म और पाँचवा यहाँ पे, ये पाँचवा सेकंड यहाँ तक चला होगा। देखो चौथा यहाँ पर ख़त्म हो गया और इसके बाद यहाँ से यहाँ तक पाँचवा शुरू नहीं बोल देंगे, पाँचवा भी यहाँ पे फिनिश हो गया। ओके, ये देखो एंड हो गया है चार का और यहाँ पर फाइव का एंड हो गया है। इसके बीच में आपके पास में जो टोटल डिस्प्लेसमेंट आ रहा है वो कितना आ रहा है, एक्स इक्वल टू जीरो आ रहा है। इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि इस समय के बीच में देखो ये समय बना हुआ है, रास्ता नहीं है ये, ये समय दिखा हुआ है। इसके बीच में जो विस्थापन हुआ होगा, कुछ हुआ होगा धनात्मक दिशा में और कुछ हुआ होगा ऋणात्मक दिशा में। मतलब जितना धनात्मक दिशा में होगा तभी उतना ही ऋणात्मक दिशा में होगा। ओके, मतलब पक्का दिशा का परिवर्तन यहाँ पर हुआ हंड्रेड परसेंट। तो आपके पास में वेलोसिटी जो कुल जो वेग है आपका वो कितना हो जाएगा, कुल वेग नहीं कुल विस्थापन, कुल विस्थापन यहाँ पे कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। तो थोड़ी सी चौंकाने वाली बात है, आराम से करिए। कुल विस्थापन यहाँ पर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है ना, ठीक। और देख लीजिए यू आपका नाइन है और रिटार्डेशन हो रहा, मतलब गाड़ी जो है वेलोसिटी जो है धीरे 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 कम हो रही है। और जाहिर सी बात है कि भाई जब मंदन हो रहा है तो ऋणात्मक दिशा में गाड़ी कहीं ना कहीं जाके पहुंचेगी। मतलब हाल क्या हुआ होगा, अगर आप इसका वी टी ग्राफ देखें, इसका वी टी ग्राफ देखें और एक्सेलेरेशन माइनस टू है तो ये कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं ऐसे इस तरीके से ग्राफ इसका बनेगा। तो कुछ आपकी विस्थापन ऊपर की तरफ रही होगी, कुछ विस्थापन नीचे की तरफ रही होगी और कुल विस्थापन आपका कितना हो गया, जीरो हो गया। और यहाँ पर जो टाइम का गैप है, ये कौन सा सेकंड चल रहा था, ये पाँचवां सेकंड चल रहा था। तो ऐसा कुछ हुआ होगा इसलिए आंसर जीरो आ रहा है, जिससे आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो पाएँ।
इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में आपको समझाया कि इसको आप अच्छे से समझ सकें। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो देखिए बेटर यहाँ पे क्या होगा, इस, इस सब घटनाओं के बाद हमने ये देखा कि यहाँ पर दूरी ना लिख करके आप जो है क्या लिखिए, विस्थापन लिखिए तो ज़्यादा बेहतर आंसर आएगा, ठीक है ना। तो कैजुअल होने में फिजिक्स जो होती है थोड़ी सी धोखा दे जाती है, तो यहाँ पे विस्थापन हम लिख देंगे। अब ये सारी सिचुएशन यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं कर रही है। अब चलिए इस क्वेश्चन को हम एक और नया रूप दे देते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको पता चुका है कि कुल विस्थापन यहाँ पे कितना हो रहा है, जीरो हो चुका है। बट अब हमें निकालनी है दूरी, कि दूरी कितनी होगी, ठीक है ना। तो हमें क्या निकालना है, दूरी पाँचवें सेकंड में, पाँचवें सेकंड में चली गई दूरी। ओके, आपको पता है कि इसका जो प्रारंभिक वेग था यू, यू कितना था, नाइन मीटर पर सेकंड स्क्वायर था, nine metre per second, sorry nine metre per second. और जो एक्सेलेरेशन हो रहा वो कितने का हो रहा, माइनस टू, एक्सेलेरेशन कितने का है भाई साहब, हाँ एक मिनट ऊपर लिखा हुआ था त्वरण, हाँ माइनस माइनस टू, हाँ बिल्कुल सही, तो minus two metre per second square का त्वरण है। तो यदि मैं इस ग्राफ को बनाऊं तो मेरे पास देखिए किस तरीके की सिचुएशन होगी। एक्सेलेरेशन माइनस में है, मतलब स्लोप कैसा जाएगा, नेगेटिव स्लोप जाएगा, जो प्रवणता जाएगी वो ऋणात्मक की तरफ जाएगी। और यहाँ पर कुछ हुआ है, यहाँ पर कुछ हुआ है, और यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर जो है वेलोसिटी जीरो हुई है, यहाँ पर वेलोसिटी क्या हुई है, जीरो हुई है। तो यदि मैं चेक करूँ कि वेलोसिटी कहाँ पे जीरो हो रही है, तो सबसे पहले मुझे v equal to U plus A T का फंक्शन बनाना पड़ेगा। तो v equals to you कितना मेरे पास नाइन है, minus two into T. Okay, अब मैं चेक करता हूँ v equal to zero put करके, तो nine minus two t equal to zero put करने पर मेरे पास कितना आ गया, two t equals to nine. So t equals to nine by two, यानी कि फोर पॉइंट फाइव सेकेंड पे वेलोसिटी जो हुई है वो क्या हुई है, जीरो हुई है। फिजिक्स बहुत कुछ कहती है, मतलब 4.5 सेकेंड में जो गाड़ी थी उसने अपना रास्ता जो है बदल लिया है। ओके, 4.5 सेकेंड में जो गाड़ी है उसने अपना रास्ता यहाँ पर बदल दिया है। एक्सक्यूज़ मी, थोड़ा सा यहाँ पे टेक्निकल एरर आया था, अब हम फिर से वापस आ गए हैं। तो यहाँ पे 4.5 सेकेंड में गाड़ी ने रास्ता बदला है, मतलब वेलोसिटी पहले पॉजिटिव थी, फिर एकदम से क्या हो गई, नेगेटिव हो गई। आप ग्राफ में देखिए वी है, मतलब गाड़ी यू टर्न ले चुकी है, क्योंकि अब वेलोसिटी नेगेटिव हो रही तो जो भी हुआ होगा वेलोसिटी गा, गाड़ी यू टर्न ले चुकी है। ओके, अब देखिए हमें स्टार्ट कहाँ करना है, हमें निकालना है एस फिफ्थ, यानी कि दूरी है भाई साहब, ये हम दूरी निकालना चाह रहे हैं कि दूरी, तो फिफ्थ कहाँ से शुरू होगा, फोर्थ सेकंड से शुरू होगा। यहाँ पे फोर है, और यहाँ पे फाइव फिनिश है, ठीक है ना। अब देखिए आपको अगर देखा जाए तो वेग समय ग्राफ से विस्थापन भी निकलता है और दूरी भी निकलती है। दूरी के लिए आपको क्या लेना पड़ता है, प्लस लेना पड़ता है। तो यहाँ पे मुझे सबसे पहली चीज़ है कि मैं वेलोसिटी फाइंड करूँ कि यहाँ पे वेलोसिटी कितनी है और यहाँ पे वेलोसिटी कितनी है। चलिए तो फाइंड करता हूँ मैं वेलोसिटी। सो फॉर्मूला लगा दूंगा v equal to U plus A T पे। तो मेरे पास v कितना बन चुका है, v मेरे पास फिलहाल नाइन माइनस टू टी बन चुका है। तो v equals to nine minus two into four, तो नाइन माइनस एट हो गया, that is equals to one. तो मतलब इस पॉइंट पर जो वेलोसिटी है वो कितनी है, वन मीटर पर सेकेंड है। बहुत बढ़िया। और इस पॉइंट पर मैं वेलोसिटी निकलता हूँ, इस पॉइंट पर वेलोसिटी कितनी आ रही है, देखिए इस पॉइंट पर वेलोसिटी मेरे पास आ रही है फाइव सेकेंड पर, तो v equal to nine minus two into five, v equals to nine minus ten, that is equal to minus one metre per second. Okay, minus one metre per second. तो यहाँ पर जो वेलोसिटी आपके आएगी वो कितनी आएगी, minus one metre per second. बहुत बढ़िया। तो ये देखिए आपके पास में अब आपको निकालना है एरिया। क्यों क्यों निकालना है एरिया? क्योंकि दूरी निकालनी है ना, तो दूरी निकालने के लिए तो आपको क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा और दोनों को प्लस में लेना पड़ेगा। तो यदि मैं यहाँ तक का क्षेत्रफल निकालता हूँ, यहाँ तक का मैं क्षेत्रफल निकालता हूँ तो कितना होता है, एक बटे दो। आधार कितना बनेगा, देखिए जीरो पॉइंट फाइव इंटू ऊंचाई कितनी है, एक है। बहुत बढ़िया। तो यहाँ से मैंने इसको मल्टीप्लाई कर दिया तो ये भी हो गया कितना, जीरो पॉइंट फाइव, तो कितना आ गया जीरो पॉइंट टू फाइव, ये हो गया। और जाहिर सी बात है कि जब ऊपर का दूरी विस्थापन जीरो पॉइंट टू फाइव है तो कुल विस्थापन जीरो होने के लिए नीचे का भी विस्थापन कितना रहा होगा, जीरो पॉइंट टू फाइव ही रहा होगा, तभी तो कुल विस्थापन जीरो हो पाएगा। तो अब यदि मैं यहाँ पर बात करूँ कि कुल दूरी कितनी होगी, तो कुल दूरी जो निकलेगी that is equal to zero point two five plus zero point two five, answer कितना हो जाएगा अपने पास जीरो पॉइंट फाइव जीरो। मतलब पाँचवें सेकंड में चली गई दूरी जो है आपके पास में कितनी आ रही है, zero point five metre. Okay, so answer कितना है, जीरो पॉइंट फाइव मीटर। एक और रास्ता उसको निकालने का, आप s का उपयोग करके भी आप निकाल सकते हैं। S का मतलब s equal to U T plus half A T square का इस्तेमाल करके भी आप इसको निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, देखिए जीरो से लेकर के जी फोर पॉइंट फाइव तक की आप जो है जीरो से लेकर के फोर तक की डिस्प्लेसमेंट निकाल लीजिए और जीरो से लेकर फोर पॉइंट फाइव तक की डिस्प्लेसमेंट निकाल लीजिए, यानी कि एस फोर पॉइंट फाइव निकाल लिया और एस फोर आपने ये भी निकाल लिया और एक दूसरे को माइनस कर दीजिए, तो यहाँ तक का दूरी आ जाएगा या विस्थापन आ जाएगा। और जो आया है, क्योंकि इसके बाद ये जितना ये है उतना ही निगेटिव हुआ है, तो इसको निकाल करके इसका क्या कर देंगे, डबल कर देंगे। तो ये भी एक आंसर निकालने का तरीका है, बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि मैंने आपको एक तरीके से करा दिया है, तो आप इसके चक्कर में ना पड़ें। जो मैंने आपको ऊपर वाला मेथड कराया है वो बेस्ट मेथड है। ग्राफिकल का इस्तेमाल करके बहुत ही आराम से आंसर्स आ जाते हैं, तो उसके ऊपर वाले दिए गए मेथड का इस्तेमाल कीजिए, वो ज़्यादा बेहतर है। ओके, डन। तो आज की क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। अगले क्लास में कुछ और बेहतरीन रोचक कंसेप्ट, अच्छे वीडियोस, अच्छी पढ़ाई, बेहतरीन सी चीज़ें लेकर के आएंगे। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। Thank you so much, bye bye.